दोस्तों आज हम बात करेंगे न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया के बीच में जो थर्ड टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, और मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स भी बताने वाला हूं। जब दोनों ही टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते, साथ में इस ग्राउंड पे कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते, सारे इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, आपको ही फायदा होने वाला है। मैच वेन्यू की बात करें तो ये मैच मैकलेन पार्क में खेला जाएगा। इंडिया में आप इस मैच को 12 बजे से लाइव देख सकते हो। चलिए पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। दोस्तों ये जो पिच है बैटिंग के लिए बहुत अच्छी है। अभी मैं आपको यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर और यहाँ का हाईएस्ट स्कोर दिखाऊंगा, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। दोस्तों इस ग्राउंड पे जो लास्ट के तीन टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए, इनका आप रिजल्ट देख सकते हो कितना क्या स्कोर बन रहा है। दोस्तों इस ग्राउंड पे जो टोटल टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए वो चार खेले गए, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने दो मैच जीते, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने भी दो मैच जीते हैं। यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ उनहत्तर रन का, हाईएस्ट स्कोर इंग्लैंड ने बनाया दो सौ इकतालीस रन तीन विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो दोस्तों वो बांग्लादेश का एक सौ इकतालीस रन आठ विकेट के नुकसान पर। स्कोरिंग पैटर्न की बात कर लें तो दोस्तों डेढ़ सौ से कम का स्कोर एक बार बना है और एक सौ नब्बे से ज़्यादा का स्कोर भी यहाँ पे एक बार बना है। हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों ही टीमों ने आपस में अभी तक बाईस मैच खेले, जिसमें से न्यूजीलैंड ने नौ जीते, इंडिया ने बारह जीते, एक मैच बारिश की वजह से कैंसिल हो गया था। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों न्यूजीलैंड ने अपना लास्ट मैच हारा है और गाइस इंडिया ने अपना लास्ट मैच जीता है। दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम में एक चेंज हुआ है, केन विलियमसन नहीं खेलेंगे, उनकी जगह मार्क चैपमैन आपको खेलते हुए नजर आने वाले हैं। साथ में टीम सऊदी टीम की कैप्टनसी करेंगे। चलिए प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं। सबसे पहले फिन एलन की बात करें, लास्ट में जो जीरो पे आउट हो गए थे, पर दोस्तों टी ट्वेंटी फॉर्म में काफी तेजी से रन बनाते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट रहते हैं। साथ में दोस्तों आप देखोगे तो इंडिया के खिलाफ एक मैच खेला जिसमें जीरो पे आउट हुए थे लास्ट वाले मैच में। इस ग्राउंड पे भी एक मैच खेल चुके हैं जिसमें सत्रह किए हैं। दोस्तों कॉनवे की बात करते हैं जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, लास्ट में ठीक ठाक बैटिंग कर रहे थे पर दोस्तों पच्चीस रन बना के आउट हो गए। इंडिया के खिलाफ दो मैचेस में सत्ताईस के, इस ग्राउंड पर दो मैच खेल चुके हैं और अठहत्तर रन बना चुके हैं। अच्छा परफॉर्मेंस हैगा। मार्क चैपमैन की बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये इनका रिसेंट फॉर्म है, आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ में इंडिया के खिलाफ तीन मैचेस में चौरासी किए, साथ में दोस्तों इस ग्राउंड पे एक मैच खेला जिसमें ज्यादा स्कोर नहीं बना पाए, केवल सात ही किए हैं। फिलिप्स की बात करते हैं जो कि गाइस आप देखोगे तो अच्छी फॉर्म में थे वर्ल्ड कप में, पर दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे लास्ट के तीन मैचेस से अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। साथ में दोस्तों इंडिया के खिलाफ सात मैचेस में मात्र सत्तावन रन किए, इस ग्राउंड पे दो मैचेस में नवासी रन किए, अच्छा परफॉर्मेंस है। साथ में एक मैच में गेंदबाजी करी थी, एक विकेट निकाला था, पर इस मैच में गेंदबाजी की उम्मीद मत लगाइएगा इनसे। साथ में मिचेल की बात करते हैं, लास्ट में जो है ये भी जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन सेकंड लास्ट में अपने अच्छी इनिंग खेली थी। साथ में दोस्तों इंडिया के खिलाफ दस मैचेस में एक सौ उनतीस रन और पांच विकेट भी निकाल चुके चार मैचेस में गेंदबाजी करके। इस ग्राउंड पर दो मैचेस खेले जिसमें उन्होंने छत्तीस किए, एक मैच में गेंदबाजी करी थी पर विकेट नहीं मिला था। नीशम की बात करते हैं, लास्ट मैच आप देखोगे तो अच्छा नहीं गया है। साथ में दोस्तों इंडिया के खिलाफ चार मैचेस में मात्र छह रन बना पाए, दो मैचेस में गेंदबाजी भी करी है, विकेट नहीं मिला। इस ग्राउंड पे एक मैच खेला है, दो रन किए, साथ में एक विकेट निकाला है। तो दोस्तों ओवरऑल देखोगे तो इंडिया के खिलाफ परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है और ना ही इस ग्राउंड पे अच्छा किया है। साथ में सैटनर की बात करते हैं तो दोस्तों लास्ट में जो विकेट लेस रहे थे, आप देखोगे तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाए थे। साथ में इंडिया के खिलाफ सत्रह मैचेस में सत्तानवे रन के साथ में सोलह विकेटें भी निकाल चुके हैं। और दोस्तों आप देखो दो मैचेस खेले इस ग्राउंड पर जिसमें मात्र दस रन किए लेकिन तीन विकेट निकाल चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, साथ में लास्ट मैच की अभी मैं आपको टीम भी दिखाने वाला हूँ, कितना शानदार परफॉर्मेंस किया था उसने। एडम मिलने की बात करते हैं, लास्ट में ये भी विकेट लेस रहे थे, इंडिया के खिलाफ सात मैचेस में तीन विकेट निकाल चुके हैं, पर इस ग्राउंड पे एक मैच खेला जिसमें दो विकेट निकाले हैं। इस शोधी की बात करते हैं, लास्ट में अच्छी गेंदबाजी करी थी, एक विकेट इन्होंने निकाला था। इंडिया के खिलाफ सोलह मैचेस में इक्कीस विकेट निकाल चुके हैं, इस ग्राउंड पे तीन मैच खेले पर विकेट नहीं मिला है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे टीम सऊदी की बात कर लेते हैं। दोस्तों लास्ट में हैट्रिक ली है। जी हाँ दोस्तों, लास्ट ओवर में तीन विकेट निकाले थे और साथ में इस मैच में तो टीम की कैप्टनसी करते हुए आपको नजर आने वाले हैं। साथ में इंडिया के खिलाफ सोलह मैच में अट्ठारह विकेट निकाले, इस ग्राउंड पे भी दोस्तों इन्होंने पांच विकेट निकाले। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों ये मैच आपको हो सकता है एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। लोकी फर्ग्यूसन की बात करते हैं, लास्ट में थोड़े महंगे साबित जरूर हुए थे पर दोस्तों दो विकेट निकाल गए थे। जी हाँ दोस्तों, साथ में दोस्तों इंडिया के खिलाफ पांच मैचेस में छह विकेट निकाल चुके हैं, काफी तेज गति से गेंदबाजी करते हैं और दोस्तों इस ग्राउंड पर एक मैच खेला जिसमें तीन विकेट निकाले, इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित होंगे। बेंच प्लेयर की बात कर लेते हैं दोस्तों, ये इनके बेंच प्लेयर, आप यहाँ से ब्लैड टिकनर का एक बार परफॉर्मेंस जरूर देख लीजिएगा, हो सकता है इनको मौका मिल जाए। साथ में ब्रेसवेल का भी देख लीजिएगा, केन विलियमसन नहीं खेलेंगे तो इनकी जरूरत नहीं है। चलिए इंडिया की बात कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। ऋषभ पंत और संजू सैमसन, मुझे लगता है इस मैच में संजू सैमसन को मौका मिलना चाहिए, पर्सनली मुझे लगता है। और दोस्तों अगर संजू सैमसन खेलेंगे तो विकेट कीपिंग कर लेंगे। और दोस्तों आईपीएल में भी आपने देखा कितनी अच्छी ओपनिंग करके जाते हैं, काफ़ी तेजी से रन बनाते हैं। या फिर ये भी हो सकता है सूर्य कुमार यादव को रेस्ट देके संजू सैमसन को खिलाया जाए, ऐसा भी हो सकता है। और यहाँ से नीचे से भी आपको एक दो चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, अर्शदीप सिंह की जगह उमरान मलिक भी खेल सकते हैं। चलिए प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं। सबसे पहले किशन की बात करें, लास्ट में अच्छा खेले थे, छत्तीस करके गए थे। साथ में दोस्तों न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचेस में उनहत्तर किए। पंत की बात कर लें तो दोस्तों लास्ट मैच आपने देखा था कैसे खेल रहे थे गाइस, हंसी आ रही थी। जी हाँ दोस्तों मुझे तो। साथ में दोस्तों आप देखोगे तो न्यूजीलैंड के खिलाफ आठ मैचेस में एक सौ तेईस रन किए। साथ में दोस्तों आप यहाँ पे देखो संजू सैमसन की बात कर लेते हैं। दोस्तों अगर खेलते हैं तो आप इनका रिसेंट परफॉर्मेंस देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आप देखो तो न्यूजीलैंड के खिलाफ दो मैचेस में दस रन किए हैं। सूर्य कुमार यादव की बात कर लें, लास्ट में सेंचुरी लगाई, एक सौ ग्यारह नॉट आउट करके गए थे। साथ ही में दोस्तों न्यूजीलैंड के खिलाफ चार मैचेस में एक चौहत्तर रन किए। श्रेयस अय्यर की बात कर लेते हैं, लास्ट मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था, केवल तेरह रन बना पाए थे, लेकिन दोस्तों न्यूजीलैंड के खिलाफ 12 मैच में 225 रन कर चुके हैं। हार्दिक पांड्या की बात करते हैं, लास्ट मैच इनका भी कुछ खास नहीं गया क्योंकि गाइस बॉलिंग इन्होंने नहीं करी थी और बैटिंग में भी मात्र तेरह रन नहीं बना पाए थे। साथ में दोस्तों न्यूजीलैंड के खिलाफ नौ मैचेस में सतहत्तर कर चुके हैं, साथ में बॉलिंग में गाइस चार विकेट भी निकाल चुके हैं। दीपक हुडा की बात करें, बैटिंग में फ्लॉप हो गए थे, जीरो पर आउट हुए थे, लेकिन बॉलिंग में चार विकेट निकाल गए थे। जी हाँ दोस्तों, हेड टू हेड मैचेस की बात कर लें दोस्तों, न्यूजीलैंड के खिलाफ एक मैच खेला है जिसमें गाइस देखो रन तो नहीं बना पाए थे, जीरो पर आउट हो गए थे, लेकिन चार विकेट निकाल के गए थे लास्ट मैच में। वॉशिंगटन सुंदर की बात करें, लास्ट में एक विकेट निकाला, ये भी जीरो पे आउट हो गए थे। साथ में दोस्तों आप देखोगे तो न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचेस में दो विकेट निकाले। भुवनेश्वर कुमार की बात करते हैं, लास्ट मैच में इन्होंने एक विकेट निकाला और दस विकेट निकाल चुके हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ दस मैचेस में। अर्शदीप सिंह की बात करते हैं, लास्ट में जो विकेट लेस रहे थे, आप यहाँ पे इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो। साथ में सिराज की बात करते हैं, लास्ट में आप देखोगे तो दो विकेट इन्होंने भी निकाले, अच्छी गेंदबाजी करती। चहल ने भी अच्छी गेंदबाजी करती, दो विकेट इन्होंने भी निकाले थे। और दोस्तों ये इनके बेंच प्लेयर, आप एक बार इनका परफॉर्मेंस देख लीजिएगा। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करते हैं, जब दोनों ही टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा करते हैं। तो सबसे पहले सूर्य कुमार यादव का नाम आता है, फिर दीपक हुडा लास्ट में चार विकेट निकाल के गए थे, फिर गए सिराज का नाम आता है। गाइस वेन्यू रिकॉर्ड्स की बात करते हैं, इस ग्राउंड पे कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, तो सबसे पहले कॉनवे का नाम आता है, फिर फिलिप्स आएंगे, डैरिल मिचेल आते हैं, इनके बाद एडम मिलने और लॉकी फर्गूसन आते हैं। चलिए अब dream11 team देखते हैं। पर पहले मैं आपको इस ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ। इस ऐप का नाम फैंटेसी अखाड़ा है। ऐप का लिंक और Referral Code मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। साथ में Referral Code का यूज़ करोगे तो पाँच सौ रुपये का आपको बोनस मिलेगा, साथ में आपको कॉइन्स भी मिलेंगे। इन कॉइन्स को आप रियल कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे करोगे इसके ऊपर मैंने फुल वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जरूर से देख लीजिएगा। साथ ही में दोस्तों मेरा जो हाईली इन्वेस्टमेंट रहता है वो यहाँ पर ही रहता है। आप मेरी विनिंग्स और मेरा डिपॉजिट बैलेंस देख के अंदाज़ा लगा ही सकते हो मैं यहाँ पे कितना हाई इन्वेस्टमेंट करता हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पे हाई इन्वेस्टमेंट क्यों करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जीतना आसान है, कंपटीशन कम है। एक बार आप ट्राई करके देखो, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और यहाँ पे इंस्टेंट विड्रॉल भी आपको मिलता है। मिनिमम वो जो विड्रॉल है वो मात्र पचास रुपये का, पचास रुपये होती आप यहाँ से विड्रॉ ले सकते हो। विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो मैंने कॉनवे को पिक किया। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, ऋषभ पंत को ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, हो सकता है थोड़े बहुत रन बना जाए तो इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। दोस्तों अगर संजू सैमसन खेलेंगे तो मैं इनको जरूर ट्राई करूंगा। साथ में फिन एलन को ट्राई करना चाहते हो तो इनके साथ भी जा सकते हो, पर दोस्तों आपको यहाँ पे बैटिंग और बॉलिंग सेक्शन में से किसी एक को ड्रॉप करना पड़ेगा। चलिए अब बात करते हैं बैटिंग की। तो यहाँ पे मैंने चार बैट्समैन पिक किए। सबसे पहले मैंने सूर्य कुमार यादव को पिक किया, केन विलियमसन नहीं खेलेंगे तो इनको ट्राई नहीं करना है। फिर गाइस नीचे देखो मैंने फिलिप्स को रखा है एंड इनके बाद आप यहाँ पे नीचे देखो तो मैंने ईशान किशन और गाइस मार्क चैपमैन को पिक किया है।
ऑप्शंस की तरफ चलते हैं तो दोस्तों सबसे पहले श्रेयस अय्यर की ऑप्शन है, इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। साथ में दोस्तों शुभमन गिल खेलते हैं तो इनको ट्राई कर सकते हो, डैरेल मिचेल को ट्राई कर सकते हो। चलिए बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। तो यहाँ पर मैंने केवल एक ऑलराउंडर पिक किया है, मैंने मिचेल सैंटनर को पिक किया है। लास्ट मैच आपने देखा होगा हार्दिक पांड्या ने गेंदबाजी नहीं करी थी और बैटिंग में भी उतना कुछ खास परफॉर्मेंस करके नहीं गए थे, पर दोस्तों अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। साथ में नीचे देखोगे तो सुंदर की एक अच्छी ऑप्शन है, इनको ट्राई कर सकते हो। दीपक हुड्डा ने लास्ट में चार विकेट निकाले, तो गाइस आप इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। जिमी निशन मुझे नहीं लगता इतने अच्छे पिक साबित होंगे। चलिए बात करते हैं यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन की। तो यहाँ पे मैंने पांच बॉलर लिए हैं। जी हाँ दोस्तों, अर्शदीप सिंह को पिक किया। जी हाँ गाइस, प्लेइंग इलेवन आने के बाद देखेंगे, अगर ये खेलते हैं तभी इनको लेंगे, अदरवाइज हम इनको हटा देंगे। फिर गाइस मैंने टीम सऊदी को लिया। इनके बाद आप देखो मैंने लॉकी फर्ग्यूसन को पिक किया, सिराज को पिक किया और मैंने यहाँ पे चहल को पिक किया है। साथ में चलिए ऑप्शंस की बात कर लेते तो भुवनेश्वर कुमार को ट्राई कर सकते हो, आप यहाँ पे एक चेंज कर सकते हो, अर्शदीप सिंह को ड्रॉप करके भुवनेश्वर कुमार को अपनी टीम में ले सकते हो। एडम मिलने के साथ जा सकते हो, लास्ट में विकेटलेस रहते, लेकिन इस शोधी एक अच्छी ऑप्शन है, इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी ऑप्शन रिस्की रहने वाले हैं। चलिए बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो दोस्तों कैप्टन मैंने सूर्य कुमार यादव को बनाया, अगर खेलते हैं तो कैप्टन रहेंगे, और वाइस कैप्टन मैंने फिलिप्स को बनाया। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शंस की तरफ चलते हैं, कॉनवे को ट्राई कर सकते हो, ये एक अच्छी ऑप्शन साबित हो सकते हैं। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं। सो गाइस ये हमारी टीम का फाइनल प्रीव्यू, आप इस टीम में जो भी चेंजेस करना चाहते हो आप यहाँ पे कर सकते हो। चलिए अब अपनी सेकंड ग्रैंड लीग की टीम देखते हैं। ये हमारी सेकंड टीम है। इस टीम में आप देखो तो फिन एलन आपको देखने को मिलेंगे, साथ में दीपक हुडा आपको देखने को मिलेंगे, हार्दिक पांड्या भी आपको इस टीम में देखने को मिलेंगे। कैप्टन मैंने ईशान किशन को बनाया, वाइस कैप्टन मैंने टीम सऊदी को बनाया। लास्ट मैच में दोस्तों आपने देखा होगा हैट्रिक ले गए थे और ईशान किशन भी काफ़ी तेजी से रन बनाते हैं, ओपनिंग पे आएंगे तो दोस्तों इनको मैंने कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, चलिए अब अपनी थर्ड टीम देखते हैं। इस टीम में आपको मार्क चैपमैन देखने को मिलने वाले हैं, साथ में चहल भी आपको इस टीम में देखने को मिलेंगे। इस टीम में आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे दीपक हुड्डा को ड्रॉप किया है, कैप्टन मैंने कॉनवे को बनाया, अच्छे प्लेयर हैं, और वाइस कैप्टन मैंने श्रेयस अय्यर को बनाया। जी हाँ दोस्तों, साथ में आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने इंडिया के दोनों ओपनर्स को ड्रॉप किया। अगर जल्दी आउट हो जाते हैं तो उस कंडीशन में श्रेयस अय्यर एक बड़ा स्कोर बना के जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हमारी फोर्थ टीम है। दोस्तों ये काफ़ी रिस्की टीम है। इस टीम में आप देखोगे तो इस टीम में आपको वॉशिंगटन सुंदर देखने को मिलने वाले, भुवनेश्वर कुमार भी आपको इस टीम में देखने को मिलेंगे। साथ में कैप्टन देखो तो मैंने फिन एलन को बनाया, वाइस कैप्टन मैंने लोकी फर्गूसन को बनाया। थोड़े महंगे साबित जरूर होते हैं लेकिन दोस्तों विकेट निकाल ले जाते हैं। साथ में मार्क चैपमैन और फिलिप्स भी आपको इस टीम में देखने को मिलने वाले हैं। साथ में इस टीम में आपको सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन भी देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों ये हमारी फाइनल टीम्स नहीं है, फाइनल टीम्स आपको Telegram channel पर ही मिलेंगी। ये हमारा Telegram channel है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको यहाँ पे देता हूँ। दोस्तों ये हमारी लास्ट मैच की टीम थी जिसमें कैप्टन सूर्य कुमार यादव थे और वाइस कैप्टन हार्दिक पांड्या थे। हार्दिक पांड्या ने उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया और दोस्तों ज़्यादातर लोगों के कॉनवे, फिन एलन और गाइस यही कैप्टन थे, तो दोस्तों इन्होंने भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया था। जी हाँ दोस्तों, गाइस टीम ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया और आप यहाँ पे हमारी रैंक देखिए। जी हाँ दोस्तों, पॉइंट्स का डिफरेंट देखिए कितना पॉइंट्स का डिफरेंट था और हमने वन साइड विन किया था। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे जरूर से जुड़ जाएगा। टॉस होने के बाद फाइनल टीम आपको यहाँ पर ही मिलेगी। सो आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।